हालो देरे स्टेंट्स माइनम इस बीनी सिंग एंड आई एम फ्रम विंटेज केंपस रुड़की और सब्सक्राइब का हमारे और आपके यूट्यूब चैनल पे स्वागत है जैसे आपको पता होगा कि मैं एक टॉपी लेके चाहा था कलेंडर का कलेंडर का पहला दूसरा ती इस समय किसका कलेंडर चल रहा है तो पहला दूसरा तीसा लेक्टर को देखके यह लेक्टर देखना तब जादा अच्छी तरह से समझ में आएगा स्टाट करते हैं कलेंडर का फोर्थ लेक्टर दोको जैसे कभी सुने होगे कि मैं एक टॉपिप पढ़ा रहा हूं ठीक है जैसे आप सुनोगे किस मंत में कौन सा दिन कितनी बार पढ़ता है या फिर पढ़ सकता है या फिर पढ़ेगा ठीक है और छोटा टॉपिक लेक्टर आए हूं आपके सामी तो स्टार करते हैं जैसे एक मैं इसको बसे एक बनाऊंगा उसके बाद उसको दुबारे नहीं बन थर्जडे, फ्राइडे, स्टर्डे और यहां पर संदे इस टॉपिक अच्छे समझना हूं ठीक है मैं प्रामिस करता हूं आज बाद ऐसा टॉपिक सबको सवन्या जाएगा और कोई भी टॉपिक पुछेगा हर एक्जाम में कॉश्चन पुछा जाता है ससे एक्जाम में र दिसंबर महिना है और आपको पता होगा मुझे पता कि दिसंबर मन्थ में 31 दिन का महिना होता है जैसे यहां पर हम बूछ जाती हैं यहां पर एक दो तीन चार पांच छे साथ मैं कॉंछ बता रहा हूं इस वसी मैं पस इसको एक ही बार लिखूंगा उसको दो बार नहीं ल 20 21 और फिर कर लगा 22 23 24 25 26 27 28 29 30 और 31 जैसे आपको पता होगा कि दिसंबर मन्त में कुल 31 दिन होता है अब दोखो कोई पूछेगा किस मत में कौन साथ दिन कितनी बारत पड़ता है ठीक है जैसे एक एक्जामपल लिया होगी दिसंबर महिने का यह है ठीक है जैसे में बुलिया कि जैसे में बुलिया कि पहली दिसंबर को मंदे पड़ता है तो मंदे दिसंबर के मंथ में कितनी बार आएगा ठीक है जैसे में बुलिया कि पहली दिसंबर को यदि यदि पहली दिसंबर को सोमार पड़ता है तो दिस्सम्बर के महीने में सोनवार कितनी इंबारत आईगा यसे पता होगा असे हैं सब क्राइब त्ष्मुन वहना दिस्सम्बर के मन्थ में सोनवार पांच वह पड़र यद्रैकर अब इस तरह हम अटर्ड लागा सकते हैं अब धां तुना। यदि कौई साभी महीना यथी कोई साभी महीना 31 का होगा। धां सुना। यदि कोई साभी महीना 31심 को जनवरी मार्ट होता है नूए यदि पहली और एकते कोई सेम्हाय 51 दिनकलती isam1 दूसरी और थे सबीसी तारिक परने वाला दिन उस महीना में थी बार पर इसे बास है लिए पहली स्टमबर को मंडे था उपनेसी बात पास हैं धांतना यदी वो महिना 31 दिन का होगा तो पहली तारिक को पढ़ने वड़ा दिन दूसी तारिक को पढ़ने वड़ा दिन और तीसी तारिक को पढ़ने वड़ा दिन उस मंथ में हमेशा हमेशा 5 बार आता है तो पहली तारिख को पढ़ने वार दिन और दूसी तारिख पढ़ने वर दिन हमेशा उस मंथ में पाच बार आएगा जिसे आपको पता है मुझे पता कि में महिना की तीज दिन का होता है तो मतलब होगा होगा पहली तारिक को पढ़ने वतले दिन और दूसरी तारिक को पढ़ने उला दिन हमिषा 30 बार परेगा सर्थ यह है कि वह महीना तीज दिन का होना चाहिए ठीक है संब्हां के न अब देखो जैसे मैं ने बोल जा कि यदि वह महीना 29 दिन का है जैसे मैंने बोल जा कि फरवरी 2020 ओब यह सी बात है फरवरी 2020 का कि दिन क पहले तारी को पढ़ने वाला दिन हमेशा पांच बार पढ़ता है हमेशा पांच बार पढ़ता है अप सुनो लास्ट कुस्टन बना रहा हूं लास्ट टॉपिक यह समय वह महिना यह 28 दिन का वह तो वह थो कौम सा दिन पांच बार पड़ेगा यदि वो मेना 28 दिन का हो तो कोई शाबी दिन पांच बार नहीं पड़ेगा ठीक है आज तक का रिकार्ड़ चाहे कोई भी कंडन उठाके देख लो सर्व यह है यदि वो मेना 28 दिन बहुत हमाने तक फरी मेना होता हुटा है तो कोई स्याल स्य प्राइब ये पलओ है फिर भी सिवड़ा Cloneauf पड़ेगा चाहे हूं प्रण चाहे मेना 51 जिन पेहली दूसी तारीक को पढने वर दिन पाँच बार पढ़ेगा स्कृनिंज सथीधिन भूआ है ऐस्के ले लो और अपना नोर्च बना लो जर्दी से इस्क्रिंसौट ले लो कि हम उसके बाद आगे बढ़ते हैं इसके ऊपर में कुछ कोश्चन करने वाला हूं अब देखो इस्टार्ट करूं इस्ट्रिय लो ठीक है और प्लीस सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्तों को सेर करना ठीक है और आपका लाइक और आपका सियर मुझे बहुत मोटिवेट करता है होगा सबीकर परदू अब देखतें अब इसके उपर दो-तี कोष्चन पढ़ते यह अब धामसन नए जैसे मैंने बोला धानसना शुनुत है जैसे मैंने बोला था पहली और पहली माई को थिक है जैसे मैंने बोला के पहली मई को यदि मैंने बोला कि पहली मई को संडे था तो मई महीना में संडे कितनी बार पड़ेगा बताओ यदि वह महीना 31 दिन का होगा तो पहली दूसरी तीसी तारिक को पड़ने दिन हमेशा पांच बार बढ़ता है और ऐसा पोस्टन सीजल में ठीक है पुलिस की इग्जाम में हमेशा आता है और रेलवे की इग्जाम में भी आता है जिसके पर रापांच चुन कर लेगा तो सब्सक्राइब करके अब यसे बात कर दो लोगे लेकिन आपने एक्जाम में सेलेक्शन होगा कि नहीं होगा मुझे नहीं पता है अब आगे बढ़ते हैं अब देखो इसके उपर बहुत साथ कुस्टन है ठीक है और आप लोग कर दिएगा और जो भी कुस्टन डाउट होगा तो कमें बाक्स में मुझे सेंट कर दिजिए जो मैं देखोंगा तो आपको आंसर मैं बता दूघ सबस्क्राम करता है कि अब होता है एक सबता में साथ दिन से जितना भी जादिन होती उसको क्या बोलते हैं याद है जैसे अब दोगो क्षण धाम सुना जो कोशन बहुत बार आचुपका है एसा क्षण आचुपका है तिक है क्षण सुनूं तिक है यह दूसरा क्षण है पहली जैनवरी जैन फार सुमधा तो जल्दी से बस तौ 11 दिस्थम पर घुजारवनिस्थ को कउन साद इन पढ़ेगा तो धांसना मैंने कब दाता इस इट वास मंदे ऑन फॉस्ट जैन तूजन नांटीन देन वाट वी डे ऑन थर्टी फर्स दिसंबर तूजन नांटीन ठीक है आंसर तो कुछ तो का अंसर आजय होगा आंसर का हो जाएगा मंदे अ बता कि अपनुट अब दको अब दको चल्ट करें बताओं से आपको पता हो गया कि हमें करना पड़ेगा जनवरी इसलिए के दिस्जंबर तक हमें और दे निकालना पड़ेगा अब यसी बात है और ड्यक्या होता है What सप्ता से जीति में भी jireti होसं पर बौक Dos जिस कि बढ़ा है सास से कहता हो जै। कि आइसां करेंगे 2 पूंध बताने वाला हूंupp妮िशति लगूत है यहाँ नई इचिकिंपे साथ का पलती है और साल का आखरेंे पूछेव प्मुचे और सल झो हमें डेल से कोई मतलब में रता है धान सुना यति साल का पहला दिन दिया हो और साल का आपनी पुछे हमें डेट से कोई मतलब रहता है हमें किसे मतलब रहता है यह से मतलब रहता है अब दोखो इस वादा दो और साल का पहला दिन दिया हो और साल का आखर दिन पूछे तो हमेशा क्या होता है सीम होता है मतलब को अब्रसी बात है मंडे ही पड़ेगा यह यकीन होगा तो मुबाइल निकालके दिखना यही दिन पड़ेगा अब हम आगे बढ़ते हैं लेक्चर को प्लीज लाइक करते रहना और अपने दोस्तों को सियर करते जाना तो आपको बता कि लॉगडाउन लग गया है तो लॉगडाउन में मेरा अच्छा नहीं आ रहा था मैं काम किया हूं ना कि कोचिंग का बोर उठा के अपने घर पर आया हूं ठीक है तो आज से आपको देली लेक्चर मिलेगा मेरा ठीक है ठीक 9 बजे रात को ठीक है अब देखते हैं हम करते हैं 30 कुश्चन अब धाम सुना जैसे में बोलता जैसे म जैनवरी दो हजार दीशको यदि मंडे था इफ एट वास मंडे और फॉस्चन टू थाजर यदि पहले जैनवरी दो हजार जैस को स्वर था सो जल्दी से बस यह बता दो एककद्टीस दीसतम पर दो हजार बीश को कौम सा दिन पड़ेगा ठीक है इफ इट वास मंडे कुछ्छन होगा सेम को सन नहीं है बहुत डिफ्रेंस है अब सुनों याति किसी कोष्चन में नहीं किसी कोष्चन में साल का पहला दिन दिया हो और साल का आखर दिन पुझे तो हमें डेट से कोई मतलब नहीं रहता है था कि तो हमें डेट से कोई मतलब आ रहता है' हमें किसे मतलब रहता है' से और और सी बात करघा龍 थोACE 2020 हमारा Center dak moc होता है हमारा हूं अली lifes हूं चरह siER होता है और मतलब होता है अखर office यहिए त्काम बात है कि 20 हो तो साल का पहला करेंगे क्या हो जाएगा Tuesday हमारा हो जाएगा और पता है ना 2020 कैसी रहे लीप्यर और लीप्यर क्या होता है जो चाहर से डिवाइड होता है है कि नहीं है लेकिन यहाद है पिसलेक्स में बता दिया था century year नद्रक्स में नहीं होता है क्या होता है सतावति वर्स भी आदी वर्स होता है जहां जहाँ पूरा देन होता है साल का आखर दिन उश्सें एक दिन जादा होता erreicht वह से होता है तोटल साथ लेक्छर आजाएगा टोपो परामिस करता हूं इस तक और आज तक को शुन नहीं आए और आगे भी नहीं आएगा ठीक है अब हम आगे बढ़ते हैं अब बहुत हो गया जिससे आपको सुनोंगे आज यदि रभी वार रहा है तो आज से 15 दिन बाद कौंच दिन हो गा ऐसा कोश्चन हम करते हैं ठीक है हम विक के ऊपर आते हैं या फिर मंत के ऊपर आते हैं ठीक है अब दगो चवत्हा कोश्चन अब सो मारे तो पावन दिन बाद कौन स्था दिन पढ़ेगा तो पावन दिन बाद कौन स्था दिन पढ़ेगा ठीक है अब अब दखो आपको पता है मुझे बठता कि सब्तार कोई सावे दिन साथ दिन बाद करने पता है अब अब देखो और देश से बात है एक्साम में पचास कोश्चन आते हैं पचास कोश्चन में कम सकम 15 कठार कोश्चन बहुत इजी रहता है ठीक है लेकिन वो चाहता है आप करो आंसर करो ठीक लेकिन आपका समय विष्ठ हो जाता है ठीक है यदि आपके पास सौटकट ने रहेग किससे बढ़ा है साज से याद करो लेक्चर ठीक। यदि लेक्चर नहीं देखोगी तो पहला दूसा तीसा लेक्चर जरू देखना खास पर पिर तीसा लेक्टर देखने ने चाहरे ठीक है प्लेस तो आं आपको अच्छे समय आ जाएगा ठीक मैंने बदा तरह है यदि करेंगे सास सते उंचास और कितना हो जाएगा दुक क्ति कम जाएगा ये थीन हमारा क्थ fittest तरजडे और क्या हो जाएगा अब्यसी बात है हमारे का आंसर क्या हो जाएगा थरजडे या फिर गुरुवार ठीक है यती सुनो मैंने कब लाद था यती कोई साथिन दिया रहेगा यती बात का दिन उच्छा जाएगा तो उसको साथ से डिवाइड करके जो रिमेंदर बचे को साधीन होगा तो इससे बड़ा है साध से बड़ा है साध कौन क्या कर देंगे बामोन क्या करनेंगे शाय से डिवाइट करते ही साध सेुरंदर करीएगा जब तक् आप आन्चिन दोगी तब तक मैं ऑबयस इबात्थे नहीं बताऊंगा अब दखूत पांचा कुष्शन पांचा कोश्चन का हो जागा जैसे मुल्या कि यदि आज बुध्वार है इस इस इडि आज बुध्वार है तो आज से यदि आज बुध्वार है तो 2-37 डिन बाद कौन साथ दिन होगा यदि आज बुध्वार है तो तेनसोuti इने बात कौन साथ दिन होगा जैने कर जैने करो कि जैने आंशार आघे होगा यहां जैनी आज बुध्वार है तो ये अज़े से एक और होगा तो थो थृ शिष्टी सेवन देवाग को जनोगा से ऐसाथ थीजती सेवन तो से ब्लों में किसे बड़ा है साथ करेंगे साथ नहीं कर लेक्डती अब ज यह से मैं तो सब्सक्राइब का तरह कर देंगे तरफ्सक्राइब का और थर्जदे और तक कितना हो जाएगा सट अगे आंसर कितना हो जाएगा सट अगे काम खतम होगे नहीं होगा ठीक है सुनाएं वह बागी है उसके बाद में लेक्चर को आज लेक्चर सम्मुत कर दूगा होगे सभी का अब देखो अब दखो अभी तक अभी तक हम आगे जा रहेते हैं अब हम पीछ आएंगे यदि जैसे मने बुलता कि छटा कुर्शन प्लीस लेक्चर लाइक कर दो यार यदि आपको समय आ रहा होगा तो ही लाइक कर दो यार ठीक है बस पढ़ो लिखो बहुत बढ़िया मोगा है लागड थीकर सबजेक में तो तो सोल दिन पहले कौन सा देर अब दोगा है तो और दिन से बढ़ा है सास से हम क्या करते कि सास से दिवायद कर दिंगे और यह हमारा का whirlet संदी है हम दो चिन क्या करेंगे एक करेंगे हम क्या करेंगे माइनस करेंगे क्यों क्यों कि हमें पहले दिंपूछा गया तो संटे में दो दिन स्थप्पेड़ करता है कि पहला दिन क्या हो जाएगा ऑब्यसी बाता है एक छोटी-मोटी एक्जाम इसा है कुष्ण आता है हार, मुझे पता है, ये Topics आसान है, कल का topic भीच खतना कोड़ने वाला है, suggest लेकिन मैं कल डिकेट में चलूगा डिकेट मतलब क्या होता है दस वर्ड़ों के अंजदर क्या बोलते हैं डिकेट बोलते हैं होगे सभी का अब देखते हैं अब उसके अब करते हैं फिर्ट करते हैं सात्मा कुष्टन जिसे मूल दिया कि यदि आज ट्यूज्डेय है यदि आज मंगलवार है तो आज से यदि आज मंगलवार है तो 135 दिन पहले कौन साथ दिन था ठीक है तो यदि आज मंगलवार है तो 135 दिन पहले कौन साथ दिन था सुनो यह क्या है साथ से दिवाइड कर देंगे किता हो जाएगा और यहां कितना जाएगा त्यूज्डे में हम दो दिन का रहेंगे माइनस कर देंगे तो यहां संदे होगा खतम और साथ कुक्सों अब सुनों ठीक है अब ढौन दोस्ति एंप्सिन किश्डाण को क्योंकि लास्व से डूरी तो जैसे मैंने बुलिया कि यदि आज फ्राइड़े है तो बावनवा दिन कौन सा दिन खोगा यदि आज सुक्रवार है तो कं सा दिन कौन सा हाँ किससे बडा है साथ से हम क्या करते हैं कि साथ से डिवाइट कर देंगे कितना हो जाएगा अब देशी बात है तिन हम फ्राइड दिन लुक्त और गलत हो जाएगा ठीक है याद करो सुनों याद करो आप पांच में कोश्च्शन में का बज़ा थ्यात है ये आज Friday है तो 52 दिन बात कॉंण सतीन होगा और इस question ने बहुत था यदि आज Friday है तो 52 दिन कॉंस था दिन होगा? ठीखर, यदि पूछेगा 52 दिन ये यदि पूछेगा Wow तो हमेशा 8 दिन से हमेशा 1-स कड के और यहां कडना होगा 2, और यहां पर Friday का स्टेने करेंगे दो दिन ाड कर दिंगे तो यहां पर क्या हो जाएगा अब जो सी बात है संडेज टीक को बात वाला दिन और वाव वाला दिन बहुत अंतर होता है यहती पूछे का बावन हमा दिन कौँ दिन होगा तो साज से डिवाइट इन रिमीट है कि समझाएगा तीन और तीन में हमेशा एक दिन स्थ्पट करना कितना हो जाएगा दो समझना बाज वाला दिन और वाव वाला दिन इसमें डिफ्रेंस समझ जो यार ठीक है और फमीसा यही ऑप्षन आता है यार जैसे संडे मंडे लोगा कुछ लोग मंडे को टिक कर देंगे ठीक है अब लाश कोश्चन ठीक है डिसनस करने जा रहा हूं आप इसको अच्छी तरह समझना और अच्छी तरह से आंसर देना यह लाश कोश्चन ठीक है जैसे में बुलिया कि ना हुआ कोश्चन अब धान तुमनों तो कम में तिक बताने रहा हूं ठीक है यदि आफ्टर वाला दिन पूछे तो हमेशा और दे निकालकर उसमें एड कर देना ठीक है यदि वाला दिन यह होगा ठीक है लेकिन वा वला दिम वा यह वा वला दिम पूछे जयेका तो उसमें अलग को लोजिकल लगेगा यह वल दे पूछे और दे निकाल के हमेशा एक दिन स्टप्रेट करना तो वही दिन निकले गया है और ऐसा कुछन आता है ठीक है लास्ट कोश्चन बता रहा हूं जिसे मने बुल जा कि यदि जैसे मने बुल जा यदि आज यदि आज वेडनस यह यदि आज बुद्वार है यदि आज हुआ नंत्र दिन काउंसा झाल होगा थाटि आज बुद्वार है है तो कॉन सा धिन होगा तो पैसन हुआ से बढ़ कि आकर आ है tooth आट है को यदि अ क्या करेंगे तो जिसे क्या करेंगे नहीं हम क्या करेंगे वाक यहां पर एक कर सका पुछा गया है वह पुछा गया न तो हम क्या करेंगे 2 में से 1 मानिस करतेंगे 1 और यहां पर क्या है एड करेंगे कल का लेक्चर मैं डिकेड को पर और पर्षो का लेक्चर सेंच्यूरी को पर कराऊँगा जिससे कोशन सुनोगे इसमें लोगे 15 अगस्त 1947 कौन से दिन था ठीक है मैं किसे भी रेंडम डेटा बर्थ में ले लूँगा और मैं बता सकता हूं आप कौन से दिन पैदा हो गया ठीक है यह लेक्चर बाद में आगे है तो पीस चार लेक्चर देख लिएगा और हमेशा याद कर लेगा दोखो ओभर्वी देता हूं धांसना यदी धांसना यदी दोखो आज हमने क्या कर पड़ा है अब धांसना एक बारी वाइसका लिखता हूं ठीक है यदी वह महिना 31 दिन का होगा तो पहली तारिक दूसी तारिक और तीसी तारिक को पढ़ने वर दिन हमेशा पांच बारत आत है कोई भी ठीक है यदी वह महिना 30 दिन का होगा तो हमेशा पहली और दूसी तारिक को पढ़ने वर दिन हमेशा पांच बार आता है यदी वह महिना 29 दिन का होगा तो फिर क्या होगा हमेशा पहली तारिक को पढ़ने वर दिन हमेशा पांच बार आता है यदी वह महिना देख सकते हो यदि मेरे बाद फिर क्या बूलिया था यदि कोई रिफ्रेंस दे दिया लेगा जिससे यदि आज मंडे है यदि आज बुद्धवार है यदि मैं बाद वाला दिन पूछूंगा तो हमेशा हमेशा सास से डिवाइड करके यदि वह दिन सास बढ़ा रहेगा तो हमेशा सास से करके उसको क्या करतेना ऐड कर देना यदि मैं वाला दिन पूछूंगा तो हमेशा सास से डिवाइड करके ओड धिन निकलना और और प्रस्टे के दिन माइनस करके आंसर निखा देना आज का लेक्चर का पूरा पूरा समरी आपके सामने हैं बाकी हम लोग कल्म लेंगे और प्लीज लेक्चर को लाइक ज़रू करेगा और सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों को सेर कर देना ठीक है थाइम क्लास